हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है इंतजाम। लो बहन, हम तो आ गए तुम्हारी बहू देखने। सुना है बहुत कुछ लेकर आई है दहेज में। पड़ोस की सरला काकी रीता जी से बोली, हाँ हाँ काकी, तुम सब भी देख लो, हमने तो कह दिया था जो भी सामान दो वो बढ़िया होना चाहिए। आखिर काम तो उनकी बेटी के ही आएगा। घूंघट में बैठी हेमा सबकी बातें सुन रही थी। उसे सब याद आ रहा था कि किस तरह सगाई के बाद हर रोज़ कोई ना कोई नई चीज़ की फरमाइश हो जाती थी। कभी कहा जाता, गर्मियाँ आने वाली हैं, इसलिए एक रूम कूलर अपनी बेटी को दे देना, क्योंकि आपकी बेटी जिस ऊपर वाले कमरे में रहेगी वहाँ खिड़की में कूलर लगाने की व्यवस्था नहीं है। वैसे तो घर में फ्रिज था, लेकिन हेमा के दहेज में एक डबल डोर फ्रिज भी था, जिसकी मांग हेमा की सास ने खास रूप से की थी। उनका कहना था कि घर में सदस्य बढ़ेगा तो फ्रिज में जगह नहीं रहेगी। साथ ही यह भी जता दिया जाता कि हमें कुछ नहीं चाहिए, वो तो बस आपकी बेटी की सुविधा के लिए हम कह रहे हैं। हेमा ने अपने पिता से कई बार कहना भी चाहा कि पापा, इतना कुछ देने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन उसके पिता हर बार उसे यह कहकर चुप करा देते कि बेटियों को देने से कभी कमी नहीं आती, सब अपने भाग्य का लेकर जाती हैं। लेकिन हेमा सब समझती थी कि ससुराल वालों की एक एक मांग के लिए उसके पिता को कितना कष्ट झेलना पड़ता है। पता नहीं कहाँ कहाँ से पैसों का इंतजाम कर रहे थे ताकि बिटिया को सब कुछ दे पाएं। नई दुल्हन के लाए एक एक सामान पर सबकी नज़रें थीं कि वो कौन से ब्रांड का है और कैसा है। तभी सरला काकी की नज़र हेमा के दहेज में लाए बर्तनों पर पड़ी। चार बर्नर के गैस चूल्हे के साथ साथ चकला बेलन और तवा भी था। ये देखते ही कमला काकी ने तंज कसते हुए कहा, ये क्या रीता, नई बहुरिया तो अपने साथ चकला बेलन भी लेकर आई है। बहू क्या आते ही अपना चौका बर्तन अलग से लगाएगी। ये सुनकर रीता जी काफ़ी शर्मिंदा हुई। उस वक्त तो उन्होंने कुछ नहीं कहा, लेकिन बाद में हेमा को सुनाते हुए बोली, हमारे घर में क्या चकला बेलन नहीं था जो अलग से अपना चकला बेलन लेकर आई हो। तुम्हारे माँ बाप को क्या इतना भी पता नहीं कि बेटी को दहेज में चकला बेलन नहीं देते, इससे बेटी कभी अपने ससुराल में रच बस नहीं पाती। माँ जी, वैसे तो इस घर में सब कुछ है, फिर भी बड़ी बड़ी चीज़ें आप लोगों ने मांग कर ली है, फिर इन छोटी छोटी चीज़ों को देने में मेरे पापा पीछे कैसे हट सकते थे। जिस तरह मेरे लिए इस घर में फ्रिज और कूलर नहीं थे तो उन्होंने सोचा कहीं रोटी बनाते वक्त आप ये ना कह दें कि तुम्हारी रोटी बनाने में हमारा चकला बेलन घिस गया। हेमा की बात सुनकर रीता जी स्तब्ध रह गईं। हेमा फिर बोली, माँ जी, कहने को एक लड़की अपना सब कुछ छोड़कर ससुराल आती है।
लेकिन जब अपनी ज़रूरतों के लिए उसे सब कुछ मायके से ही लाना पड़े तो ससुराल को वो कैसे अपना घर बना पाएगी। बहू, अब बस कर, मुझे और शर्मिंदा मत कर। अब से तेरी सारी ज़रूरतें इसी घर में पूरी होंगी। और हाँ, अपना ये सामान तू पेटी में ही रखना, क्योंकि मैं अपने परिवार को बंटते हुए नहीं देखना चाहती। मेरी ही मति मारी गई थी जो माँ बनकर नहीं बल्कि सिर्फ एक सास बनकर सोच रही थी। हेमा खुश थी कि आज उसने अपनी बात सबके सामने रख दी, नहीं तो शायद उम्र भर उसे अपनी ज़रूरतों के लिए अपने मायके पर ही निर्भर रहना पड़ता। आशा करती हूँ दोस्तों, आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।